आज हम देखते हैं सुकरात को। सुकरात के जीवन दर्शन को, उनके राजनीतिक विचार को, उनके नैतिकतावादी चिंतन को। दरअसल इतिहास के तमाम विलक्षण महापुरुषों का वृत्तांत यदि हम देखें तो सुकरात का नाम अग्रणी संदर्भ में आप देख सकते हैं। सुकरात के जीवन के संदर्भ में देखें तो सुकरात का जन्म 470 ईसा पूर्व को के आसपास एथेंस के नगर में हुआ था। उनके पिता एक मूर्तिकार थे। उनकी माता फेनरिटे एक नर्स थी। और कहा जाता है कि आरंभिक दिनों में सुकरात भी अपने पिता, मूर्तिकार पिता के साथ काम करता था। और यद्यपि कि उनके पिता एक मूर्तिकार थे और माता एक पेशेवर दाई के रूप में काम करती थी, उन दोनों का प्रभाव उनके जीवन पर पड़ता है। अपने मूर्तिकार शिल्पी पिता को देखकर उन्होंने भी समस्त मानव जगत को, जगत के लिए शिल्पी बन गए, एक कलाकार बन गए। वे अपने पिता अथवा माता के काम से घृणा नहीं करते थे। उनकी माता दाई थी, पेशेवर दाई थी, और वे कहते थे, मैं भी अपनी माता के कार्य का ही अनुकरण कर रहा हूं, क्योंकि इस धरती पर मैं भी नवीन विचार को जन्म दे रहा हूं। इस विलक्षण व्यक्तित्व वाले मानव में कई एक विशेषताएं थी। सरलता, सादगी, आत्मविश्वास और सहिष्णुता की साकार प्रतिमा के रूप में वे जीवंत दर्शन का एहसास लोगों को कराते थे। सुकरात जीवन भर सत्य, ज्ञान, न्याय के अन्वेषक के रूप में जाने जाते रहे। इस विलक्षण विशाल व्यक्तित्व वाले सरल हृदय में घमंड नहीं था। ज्ञान का बोध था कि वे कितने अज्ञान हैं।
अपनी क्षमता भरी आत्मविश्वास और सहिष्णुता की साकार प्रतिमा के रूप में वे बुद्धिगत स्तर पर व्यवहारिक दृष्टि से जीवन में जो देखा, जो महसूस किया, उसे लोगों में भी उस चेतना को आगे बढ़ाने का काम किया। सत्य की खोज में, सत्य ज्ञान की खोज में लगातार अपना जीवन समर्पित कर दिया। कानून के विरुद्ध कार्य करना वे उचित नहीं समझते थे। और यही कारण रहा कि जब स्थापित कानून, स्थापित लोकतांत्रिक व्यवस्था ने उन्हें मृत्यु मृत्यु दंड का सजा सुना दिया, इसके बावजूद भी सुकरात ने अपने जीवन मूल्यों से कोई समझौता नहीं किया। सुकरात के संदर्भ में कहा जाता है कि उनकी मृत्यु दंड के बाद उनके शिष्य विचलित हो गए थे। उन्हें कारागार से भगाने की पूरी व्यवस्था कर दी गई थी, लेकिन सुकरात स्थापित कानून के विरुद्ध जाना नहीं चाहते थे। उसे मृत्यु दंड की सजा भी विचलित नहीं किया था, बल्कि अपनी मान्यताओं को स्थापित करने के लिए, मान्यताओं को सजाने के लिए, संवारने के लिए उन्होंने विषपान कर लिया। उन्होंने कहा था कि अगर हम कारागार से भाग भी जाते हैं तो क्या होगा, मेरा शरीर बच जाएगा लेकिन मेरी आत्मा तो मर जाएगी। और यही कारण रहा कि जो सुकरात विष पीकर तत्कालीन समय में मर गए, वे वास्तव में मरे नहीं बल्कि आज भी अजर अमर हैं और आज भी लोग उतने ही सम्मान से उनको देखते हैं। ऐसे लोगों को भला वो विष का प्याला क्या मार सकेगी। कहा तो यह भी जाता है कि विषपान करते देख जब उनके शिष्य फूट फूट कर रोने लगे तो सुकरात ने कहा था कि मैंने औरतों को इसी के कारण यहाँ नहीं रहने दिया और तुम लोग औरत की तरह रो रहे हो। मुझे शांतिपूर्ण वातावरण में मरना चाहिए। शांत होकर धैर्य धारण करो, मृत्यु को सहर्ष स्वीकार करना है। और उन्होंने इस बात को स्थापित करने की कोशिश की कि राजनीतिक सत्ता और मृत्यु एक ही वस्तु होती है, दोनों में कोई अंतर नहीं होता है। एक नागरिक दायित्व का निर्वाह करने की ऐसी ललक सामान्य तौर पर नहीं हो पाता है।